आज हम देखेंगे पूर्णांकों के गुणन के उदाहरण। एक दुकानदार प्रतिदिन एक हजार एक सौ पच्चीस रुपए अपने बैंक खाते से निकालता है। पता कीजिए नौ दिनों में उसके खाते से कितनी धनराशि कम हो जाएगी। इस उदाहरण में हम खाते से निकाली जाने वाली राशि को ऋण चिन्ह से व्यक्त करेंगे। चूँकि दुकानदार प्रतिदिन एक हजार एक सौ पच्चीस रुपए अपने बैंक खाते से निकालता है, इसलिए प्रतिदिन बैंक खाते से निकाली जाने वाली धनराशि व्यक्त की जाएगी ऋण एक हजार एक सौ पच्चीस से। दुकानदार नौ दिनों तक लगातार उतनी ही धनराशि बैंक खाते से निकालता है, इसलिए खाते से निकाली गई धनराशि होगी नौ गुना ऋण एक हजार एक सौ पच्चीस। आइए नौ गुना ऋण एक हजार एक सौ पच्चीस का परिणाम ज्ञात करें। यहाँ एक धनात्मक पूर्णांक यानी पॉजिटिव इंटीजर का ऋणात्मक पूर्णांक यानी नेगेटिव इंटीजर से गुणा किया जा रहा है। क्या आप बता सकते हो एक धनात्मक और एक ऋणात्मक पूर्णांक का गुणा कैसे किया जाता है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। पहले हम इनके संख्यात्मक मानों को गुणा करते हैं। नौ गुना एक हजार एक सौ पच्चीस का परिणाम होगा दस हजार एक सौ पच्चीस। इसी के साथ जब आप एक ऋणात्मक पूर्णांक को एक धनात्मक पूर्णांक से गुणा करते हैं तो परिणाम हमेशा ऋणात्मक पूर्णांक होता है, इसलिए परिणाम होगा ऋण दस हजार एक सौ पच्चीस, यानी कि नौ दिनों में दुकानदार के खाते से कुल दस हजार एक सौ पच्चीस रुपए कम हो जाएंगे। अगला उदाहरण, निम्नलिखित प्रतिरूप को देखिए। बताइए इस प्रतिरूप का नियम क्या है। जैसा कि आप देख सकते हैं, दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल धनात्मक यानी पॉजिटिव है। तीन ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल ऋणात्मक यानी नेगेटिव है। चार ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल धनात्मक है। पांच ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल ऋणात्मक है। छह ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल धनात्मक है। इसी तरह सात ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल ऋणात्मक है। इसी तरह से हम कह सकते हैं, अगर गुणा किए जाने वाले ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या सम यानी इवन है तो गुणनफल धनात्मक पूर्णांक यानी पॉजिटिव इंटीजर आता है। जबकि अगर ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या विषम यानी ऑड है तो गुणनफल ऋणात्मक पूर्णांक यानी नेगेटिव इंटीजर आता है। यह नियम किन्हीं भी दो या दो से अधिक ऋणात्मक पूर्णांकों के गुणन के लिए भी उपयुक्त है। इस नियम के आधार पर आप गुणनफल का चिन्ह क्या होगा यह बिना गुणन किए भी पता कर सकते हैं। जैसे ऋण तीन गुणा ऋण चार गुणा ऋण छह गुणा ऋण सात का गुणनफल धनात्मक पूर्णांक होगा, क्योंकि यहाँ ऋणात्मक पूर्णांक की संख्या सम है। इसी तरह ऋण तीन गुणा ऋण चार गुणा ऋण पाँच गुणा ऋण छह गुणा ऋण सात का परिणाम ऋणात्मक होगा, क्योंकि यहाँ ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या विषम है।
आज हमने देखे पूर्णांकों के गुणन के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे संबंधित मिथ्या धारणाएँ।